हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कुर्ती का कटिंग। तो इसमें मैं ऑल साइज़ के लिए आपको बता दूंगी किस तरीके से कटिंग करना है। और कुर्ती के कटिंग स्टिचिंग के बहुत दिनों से आप लोग काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट मुझे कर रहे थे, तो आज मैं आप लोगों के साथ इसी का कटिंग शेयर कर रही हूँ। अगर आप देखिए मुझे इसका स्टिचिंग भी आप देखना चाहते हैं चैनल पर तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर से आप लोगों के लिए इसका सिंपल तरीके से स्टिचिंग लेकर आऊँगी। तो सबसे पहले देखिए, कटिंग करने के लिए हमें कुर्ती के कपड़े को और एक नॉर्मल कुर्ती तैयार करने के लिए आपको दो मीटर फैब्रिक चाहिए होता है, तो इसका आप ध्यान रखिएगा, दो मीटर कपड़ा लीजिएगा। विड्थ में आप कपड़ा किस तरीके से फोल्ड करेंगे वो भी आप देखिएगा। तो सबसे पहले देखिए हम इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करेंगे और जो कुर्ती का किनारी वाला पार्ट होता है उसे हम नीचे की तरफ रखते हैं। इस तरीके से आप फैब्रिक को फोल्ड कर लीजिएगा और कटिंग करने से पहले आपको कपड़े को अच्छे से प्रेस कर लेना है, तो इससे आपका जो कुर्ती का मेजरमेंट रहेगा वो बिल्कुल सही रहेगा। कटिंग करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो इसका आप ध्यान रखिएगा कि आप प्रेस करके लें फैब्रिक को। अब जितना आपका हिप होता है उसमें प्लस दो इंच आपको ले लेना है मार्जिन के लिए। दो से ढाई इंच आप एक्स्ट्रा यहाँ पर रखिएगा और उसके बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक रहता है उसे आप कट कर दीजिएगा। हिप का चौथा भाग आपको लेना है, उसमें प्लस दो से ढाई इंच का मार्जिन ऐड करके लेना है। इस तरीके से आप फैब्रिक को चौड़ाई से कट कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक को कट कर दिया है। जितना आपका हिप होता है उसमें उसका चौथा हिस्सा आपको लेना है, प्लस उसमें दो से ढाई इंच का मार्जिन करके मैंने यहाँ पर फैब्रिक को कटिंग कर दिया है। कपड़े को इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे और दोनों भाग आगे पीछे के मैं साथ में ही कटिंग कर रही हूँ। आप चाहें तो अलग-अलग भी कटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देखिए शोल्डर और आर्म होल का मेजरमेंट ध्यान से देखिएगा। इसमें मैंने सभी साइज़ के लिए बताया है, तो सभी साइज़ का कुर्ती कटिंग आप आसानी से कर सकते हैं। ऊपर की तरफ एक लाइन ड्रॉ करके मैंने फैब्रिक को सीधा कर लिया है। कुर्ती की जो लेंथ है वो आपको देखिए कैसे लेनी है। जितनी भी लेंथ होती है आपकी, जैसे कि मैंने चालीस इंच लिया है तो प्लस इसमें आप तीन इंच कर दीजिए। फोर्टी थ्री इंच देखिए मैंने यहाँ पर इसकी लंबाई रखी है, तो ढाई से तीन इंच आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर लेना है। तो जितनी लेंथ इसकी बराबर आ रही है उतना मैंने पूरा ले लिया है क्योंकि एग्जैक्ट फोर्टी थ्री आ रही है। तो यहाँ पर देखिए लेंथ इसके बराबर हो गई है और मार्किंग आप हमेशा उल्टा तरफ से करें फैब्रिक के। यहाँ पर देखिए एक लाइन मैंने यहाँ पर बना दी है ऊपर की तरफ। शोल्डर का जो नाप आपको लेना है देखिएगा कैसे लेंगे आप।
शोल्डर का जो मेज़रमेंट होता है वो आपके बैक गले पर डिपेंड होता है कि आपका बैक में गला कितना डीप है, तो उसके हिसाब से हमारा शोल्डर का नाप यहाँ पर लिया जाता है। अगर आपके गले की चौड़ाई तीन इंच है और गहराई कम है तो भी आपको शोल्डर का नाप ज़्यादा रखना है। बोट नेक में हम अलग तरीके से लेते हैं, तो बोट नेक मैं यहाँ पर नहीं बता रही हूँ। अभी हम सिंपल सूट की कटिंग यहाँ पर कर रहे हैं, जो सिंपल हमारी कुर्ती होती है। अगर आपका पीछे का गला छः है, साढ़े छः इंच है, तो इस टाइम पे आप शोल्डर रखिएगा सात इंच। सभी साइज़ के लिए आप सात इंच ले सकते हैं। आपका जो पीछे का गला है अगर छः छः इंच है, साढ़े छः इंच है, तो आप शोल्डर का नाप सात इंच लीजिएगा। अगर आपका पीछे के गले की गहराई सात इंच है, आठ इंच है, नौ इंच है, तो इस समय पर आप यहाँ पर शोल्डर का नाप छः इंच, साढ़े छः इंच ले सकते हैं। और अगर आपका गला पीछे से खुला है, आठ इंच, नौ इंच, दस इंच, तो शोल्डर का नाप आप साढ़े पाँच इंच लीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने ऊपर से जो फैब्रिक था उसे कटिंग कर दिया है और मैंने यहाँ पर शोल्डर रखा है सात इंच। सेवन इंच पे मैंने एक मार्किंग देखिए यहाँ पर कर ली है। अब आप नाप लीजिएगा आर्म होल का। तो आर्म होल में देखिए आपको अगर अट्ठाईस इंच चेस्ट है, अट्ठाईस से ऊपर अगर चेस्ट है बत्तीस साइज़ तक, तो आपको आर्म होल रखना है साढ़े छः इंच। और बत्तीस से ज़्यादा है तो आप सात इंच लीजिएगा चौंतीस साइज़ तक। और अगर चौंतीस साइज़ से ज़्यादा है, थर्टी फोर से ज़्यादा है चेस्ट आपके, तो आर्म होल आप लीजिएगा साढ़े सात इंच। तो ये सभी साइज़ के लिए देखिए मैंने आपको बता दिया है शोल्डर और आर्म होल कुर्ती में हम कैसे रखते हैं। और चलिए अब इसकी कटिंग शुरू करते हैं। तो ये मैंने आपको सिंपल कुर्ती के लिए बताया है, जो कॉलर नेक और बोट नेक होती है उसके लिए मेज़रमेंट अलग होता है, वो भी मैं आप लो, आप लोगों के साथ आगे शेयर करूँगी। यहाँ पर मैंने आर्म होल लिए हैं साढ़े सात इंच, शोल्डर लिए हैं सेवन इंच, आर्म होल रखे हैं सेवन पॉइंट फाइव इंच। यहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ जो रहेगी हमारी चेस्ट की लाइन। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको एक चीज़ और बता देती हूँ कि बॉडी का अगर आप मेज़रमेंट लेते हैं तो बॉडी में हम फिक्स मेज़रमेंट लेते हैं। अगर आप कुर्ती का ले रहे हैं तो आप एज it is marking कर सकते हैं, पर अगर आप बॉडी से नाप ले रहे हैं तो उसमें आप डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा लीजिएगा लूजिंग के लिए। जैसे कि मैंने यहाँ पर देखिए बॉडी से अगर चेस्ट का नाप लिया है तो वो आया है थर्टी एट इंच, इसमें मैंने प्लस कर दिया है दो इंच, तो टोटल ये हो गया है चालीस इंच। तो यहाँ पर अब हम कटिंग करते समय जो मेज़रमेंट लेंगे वो लेंगे चालीस का चौथा भाग। तो इस हिसाब से आपको कमर में और हिप में डेढ़ से दो इंच का लूजिंग ऐड करते हुए चलना है। अगर आप हिप में कम पहनते हैं तो हिप में आप डेढ़ इंच का ले सकते हैं। यहाँ पर डिपेंड करता है कि आप सूट कैसे पहनते हैं, एकदम फिटिंग में पहनते हैं या थोड़ा लूज़ करके पहनते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर जो नाप लिया है वो दो इंच का मार्जिन इसमें लिया है लूजिंग के लिए। बाद में हम जब कटिंग करते हैं तो वो मार्जिन हम अलग से लेते हैं।
तो इसी तरीके से मैं यहाँ पर सूट का कटिंग करती हूँ। बॉडी से जब हम नाप लेते हैं तो वो गोलाई में लिया जाता है और फिर हम उसका चौथा भाग करते हैं। तो जो भी मेज़रमेंट आता है उसे हमें चार से डिवाइड करना होता है, चार से भाग देना होता है। तो भाग अगर आपको नहीं आता है तो आप इस तरीके से इंच टेप को चार बार फोल्ड करके भी आप यहाँ पर नाप ले सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पर नाप चार भाग करके इसका नाप लिया है। तो चालीस का आया है दस इंच। दस इंच पे मैंने एक मार्किंग कर दी है। इसके बाद आर्म होल की गोलाई हमें यहाँ पर देनी है डेढ़ इंच पर। बैक साइड की गोलाई दे रही हूँ वन पॉइंट फाइव इंच पे, डेढ़ इंच पे दिया है मैंने। ये देखिए, गोलाई में मैंने मार्किंग कर दी है। अब आपको यहाँ पर आधा से पौना एक इंच अंदर की तरफ मार्क करना है फ्रंट की गोलाई के लिए। फ्रंट की गोलाई के लिए मैंने अंदर की तरफ मार्किंग की है और हल्का सा हमें यहाँ पर देखिए इस तरीके से अंदर की तरफ लेते हुए शेप देना है। ये रहेगा हमारा फ्रंट के लिए। अब आपको कमर का नाप लेना है तो कमर के लिए आप यहाँ पर सात इंच पे एक मार्किंग कर लीजिए। सात इंच पे मैंने मार्किंग कर दी है आर्म होल वाली लाइन से नीचे की तरफ। तो ये रहेगा हमारा कमर का मेजरमेंट। यहाँ पर भी मैंने एक लाइन बना दी है। अब आपका कमर का जो भी नाप होता है आप उसका चौथा भाग कर लीजिए। मेरे मेजरमेंट में है यहाँ पर अड़तीस इंच कमर है तो उसका चौथा भाग लिए लिया है मैंने साढ़े नौ इंच। नाइन पॉइंट फाइव इंच पे एक मार्किंग कर ली है। हिप के लिए आपको फिर से इंच टेप को यहाँ पर रखना है और यहाँ पर देखिए आप साढ़े तेरह से साढ़े चौदह इंच पे मार्क कर सकते हैं। तो मैंने किया है साढ़े तेरह इंच पे। यहाँ पर भी हम एक लाइन बना लेंगे इस तरीके से। यहाँ पर आपका हिप का जो भी मेज़रमेंट होता है उसका चौथा भाग लेना है। तो यहाँ पर देखिए चालीस साइज़ है मेरा हिप का मेज़रमेंट, उसका चौथा भाग ले लिया है दस इंच। और नीचे का जो आपका मेज़रमेंट होता है जितना आपने हिप के लिए ऊपर लिया है उतना ही आपको नीचे लेना है। तो नीचे भी मैंने रखा है दस इंच और इसे बिल्कुल स्ट्रेट आपको मिला देना है। अगर आपके पास बड़ा वाला स्केल है तो आप उससे मिला दीजिए, नहीं तो इंच टेप को इस तरीके से रखिएगा। तो यहाँ से आपका जो नाप है बिल्कुल सीधा होना चाहिए। ये देखिए स्केल से हमें सीधा सीधा इसे मिला देना है। तो जितना आपने ऊपर हिप के लिए लिया है उतना ही आपको नीचे भी दामन पे भी मार्किंग कर देनी है। और मार्जिन रख रही हूँ मैं इसमें डेढ़ इंच, ऊपर रखूँगी दो इंच और नीचे लिया है मैंने डेढ़ इंच। चौक फोल्ड करने के लिए डेढ़ इंच बिल्कुल सफिशेंट रहता है। अच्छे से आप अपने चौक फोल्ड कर सकते हैं 1.5 इंच के मार्जिन में। अब मैं देखिए यहाँ पर जो हमारा फिटिंग वाला नाप है इसे हम इस तरीके से मिला देंगे। तो यहाँ पर आपको फिटिंग वाला नाप जो है वो मिला देना है।
इसके बाद आप यहाँ पर दो इंच का मार्जिन एक्स्ट्रा लीजिएगा। अगर आगे जाके आपको सूट में कुछ लूजिंग करनी होती है तो आप यहाँ से खोल करके उसे लूज़ कर सकते हैं। ये मार्जिन हम इसलिए लेते हैं। तो देखिए फ्रंट का जो गले का मेज़रमेंट रहेगा वो भी मैं आपको बता देती हूँ। पहले देखिए यहाँ पर मैंने आधा इंच का शोल्डर को डाउन कर दिया है, हाफ इंच नेक को मैंने डाउन किया है और इसके बाद हमें इसे कट कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसे कटिंग कर दिया है और इसे कट करेंगे हम बैक आर्म होल के साथ। बैक आर्म होल के साथ मैंने सूट का पूरा यहाँ तक कटिंग कर दिया है। इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, गले का मेज़रमेंट लेना है। गले की चौड़ाई तीन इंच ली है और गले की लंबाई रखी है मैंने यहाँ पर साढ़े पाँच इंच। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। तो आगे का जो नेक होता है वो आप छः इंच, साढ़े छः, सात इंच तक डीप ले सकते हैं। नॉर्मल सा, सात, साढ़े सात इंच होती है फ्रंट का जो आप डीप रख सकते हैं उसकी लंबाई। और यहाँ पर आपको कट ज़रूर लगा देने हैं ताकि फिटिंग करते समय आपको प्रॉब्लम ना आए। तो कमर के हिस्से पे और हिप के हिस्से पे आप कट लगा लें। अब देखिए मैं फ्रंट का जो पार्ट है इसे, बैक का जो पार्ट है उसे मैंने अलग निकाल दिया है और फ्रंट के पार्ट को वापस से डबल फोल्ड करके यहाँ पर मैंने हाथों से इसे बराबर कर लिया है। यहाँ पर देखिए मैं अब कट कर रही हूँ आर्म होल। तो फ्रंट का जो आर्म होल है वो कट करना बहुत ही ज़रूरी है। ये मैंने कटिंग कर दिया है। गला जब आप बनाएंगे तभी आपको कट करना है। अब मैं यहाँ पर आपको बैक साइड के लिए बता रही हूँ गले की मार्किंग कैसे करनी है। तो इसे मैंने डबल कर लिया है। गले की विड्थ मैंने तीन इंच रखी है। अच्छे से बराबर करने के बाद ही आप गले की मार्किंग करें। गले की विड्थ मैंने तीन इंच ली है और गले की लंबाई मैंने पाँच इंच रखी है बैक साइड की। तो नेक की मार्किंग कर ली है मैंने। अब इसके बाद हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। स्लीव्स कट करने के लिए आपको आर्म होल नाप लेना है, ऊपर से हाफ इंच छोड़ के और दो इंच मार्जिन का छोड़ के जो आर्म होल होते हैं वो आपको इस तरीके से नापना होते हैं। तो मेरे मेजरमेंट में आ रहे हैं आर्म होल नौ इंच के। तो ये मेरा बचा हुआ फैब्रिक है। ये जो बॉर्डर वाला पार्ट है इसे मैं अलग से कट कर रही हूँ स्लीव्स पर अटैच करने के लिए। तो इसे मैं बाद में स्लीव्स पे अलग तरीके से लगाऊंगी और जो बचा हुआ फैब्रिक है इसे हमने फोल्ड कर लेना है। तो जब आप कटिंग करते हैं तो आपके ब्लाउज़ में जो भी प्रिंट दिया होता है उसका ध्यान में रखते हुए आप कटिंग कीजिएगा।
तो देखिए इस तरीके से हमने फैब्रिक को अच्छे से हाथों से फिनिशिंग, क्योंकि अंदर काफ़ी ज़्यादा क्रिस्प जमा हो जाती है फैब्रिक में, तो आप इस तरीके से यहाँ पर हाथों से इसे प्रेस कर लें। तो यहाँ पर कोई भी सल नहीं रहना चाहिए कटिंग करते समय। नीचे से मैंने एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लिया है और इसे कट भी कर देंगे। स्लीव्स की जो लंबाई होती है वो आप अपनी पसंद से ले सकते हैं। अगर छोटी बना रहे हैं तो उस हिसाब से कपड़ा लीजिएगा। मैं यहाँ पर लॉन्ग स्लीव्स बना रही हूँ, थोड़ी बड़ी रहेगी ये। तो नीचे आपको अगर फोल्ड करना है तो आप उसका मेज़रमेंट अलग से ले लें, दो, डेढ़ दो इंच का। यहाँ पर देखिए मैंने चौदह इंच पे मार्किंग किया है स्लीव्स की लंबाई का और नौ इंच लिए हैं मैंने आर्म होल। साढ़े तीन इंच पे रखा है मैंने, इसे डाउन किया है। अगर आप छोटी बना रहे हैं स्लीव्स तो तीन इंच पे ही डाउन कीजिएगा। तिरछी लाइन बना के हल्के हाथों से आपको इस तरीके से स्लीव्स का शेप दे देना है और नीचे आपका बॉटम का जो भी मेजरमेंट होता है उसका हाफ ले लीजिएगा और दो इंच एक्स्ट्रा लीजिएगा मार्जिन के लिए। हमने दो इंच का मार्जिन रखा है कुर्ती में, तो आप दो इंच का मार्जिन लीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने मार्जिन और फिटिंग की लाइन मिला ली है। अब हमें क्या करना है, इसे कट कर लेना है इस तरीके से। तो देखिए मैंने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। स्लीव्स के सेंटर में आपको एक छोटा कट लगा लेना है और इसके बाद देखिए क्या करना है, यहाँ पर इसे खोल करके ये देखिए दोनों भाग स्लीव्स के सीधी तरफ होने चाहिए जब आप फ्रंट के लिए गहराई देंगे। फ्रंट की गहराई मैंने इस तरीके से दे दी है शेप में और इसे कट कर लेंगे। तो इस तरीके से देखिए एक पत्ती जैसा शेप यहाँ पर कट होता है और इसके बाद देखिए हमें यहाँ पर क्रॉस का निशान लगा देना है। क्रॉस का मार्किंग इसलिए किया है ताकि स्लीव जोड़ते समय आपको पता रहेगा कि ये वाला पार्ट आपको फ्रंट में ही लगाना है। तो ये पार्ट देखिए मेरा हो गया है पूरा। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये कुर्ती कटिंग का वीडियो थोड़ा भी पसंद आया है और अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं इसका स्टिचिंग का वीडियो भी जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करूं। और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।